हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस चैनल में आपको फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि shram card को हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप चार छः के साइज़ पर इसको प्रिंट करना चाहते हैं तो कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये क्रॉप टूल पे जाएंगे। हम यहाँ पे इंचेस के अंदर साइज़ दे देंगे तीन और दो का, और रेजोल्यूशन हम तीन सौ का रखेंगे और यहाँ को इतना क्रॉप कर लेंगे यहाँ से इस तरह से, और इंटर का बटन दबाएंगे। यहाँ से कंट्रोल ए करेंगे, कंट्रोल एक्स करेंगे यानी कट कर लेंगे, और कंट्रोल एन करके यहाँ पे इंचेस के अंदर हम चार छः की फाइल ले लेंगे, चार और छः, और रेजोल्यूशन इतना तीन सौ रखेंगे, ओके करेंगे। यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे कंट्रोल we से इस तरह से। फिर वापस अपनी फाइल में जाएंगे, कंट्रोल एल्ट और जेड दबाएंगे इस तरह से। दो बार कंट्रोल एल्ट और जेड दबाने के बाद ये वापस हमारी फाइल आ जाएगी और नीचे वाले को हम इस तरह से क्रॉप कर लेंगे। और क्रॉप करने के बाद इंटर दबाएंगे और कंट्रोल ए कंट्रोल एक्स करेंगे और अपनी फाइल पे जाएंगे और इसको पेस्ट कर देंगे कंट्रोल we से। अब मूव टूल में जाएंगे और इसको यहाँ पे मूव कर देंगे। इसको सेलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके लेयर वन, और इसको ऊपर ले जाएंगे यहाँ पे, और इसको लेयर टू को सेलेक्ट करके यहाँ ले आएंगे। अब इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे। बॉर्डर लगाने के लिए कंट्रोल ई करेंगे, ये दोनों आपस में जुड़ गए। और एडिट में जाके हम इसको स्ट्रोक लगाएंगे। यहाँ से स्ट्रोक आप आठ का दे सकते हो, ओके करेंगे इस तरह से। अब इसको हम प्रिंट करना सीखेंगे। फाइल में जाएंगे और प्रिंट विद प्रीव्यू देखेंगे। यहाँ से प्रिंट विद प्रीव्यू देखेंगे। ये देखिए चार छः का हमारा साइज़ है, ये हमने यहाँ से इंचेस के अंदर चेक कर लेंगे अपने। यहाँ से छः और चार का साइज़ हमने दे दिया इसका, और यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हो। जैसे आप प्रिंट करोगे तो आइए आगे प्रोसेस करके प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप श्रमिक कार्ड को इस तरह से प्रिंट कर सकते हो। अगर आपके पास कोई भी अदर कार्ड है, जैसे आधार कार्ड है, पहचान पत्र है, इस तरह से आप प्रिंट करना चाहते हो तो वैसे ही प्रिंट हो सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।